मंत्रिमंडल के विस्तार के बाद तमाम नए महत्वपूर्ण लोगों को मंत्री का दर्जा प्राप्त हुआ। उसी में एक विशेष नाम है अनिल शर्मा का, जिन्हें जंतु पर्यावरण राज्य मंत्री बनाया गया है। हमारे साथ हैं सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका R9 TV में।
धन्यवाद।
सर, एक बहुत ही महत्वपूर्ण पद मिला है आपको। सर, क्या लगता है कि किस तरह की जिम्मेदारियाँ और किस तरह की चुनौतियाँ सर सामने आ रही हैं?
निश्चित रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण इस प्रदेश और देश के लिए जब हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी और हमारे प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री आदरणीय योगी जी कभी भी जब उनका इंटरेक्शन होता है जनता से, लोगों से, तो उसमें पर्यावरण और वृक्षारोपण ये दो मुख्य मुद्दे होते हैं। ऐसे में उनके इस विज़न के लिए मुझे ज़रा सा भी काम करने का मौका मिला है, ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है।
जी सर, आप इसके पहले भी अन्य पार्टियों में रहे हैं। सर, लगता है कि भारतीय जनता पार्टी में एक खास बात है जो लोगों को इसकी तरफ आकर्षित करती है। सर
नहीं, निश्चित रूप से अगर राजनीतिक दल अगर कोई इस देश में है जो आज एग्जिस्ट करता है, जो सिद्धांतों को लेकर के, विचार को लेकर के, विज़न को लेकर के, राष्ट्र के लिए काम करने को लेकर के है, तो भारतीय जनता पार्टी है। और यही कारण है कि आज़ादी से अब तक प्रथम बार ऐसा हुआ है कि किसी राजनीतिक दल के साथ आम जनता खड़ी हुई है और 60 प्रतिशत वोट शेयर के साथ हम लोग पार्लियामेंट का चुनाव जीत करके आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को दोबारा हम लोगों ने प्रधानमंत्री बनाने का काम किया है। तो इसमें कोई शंका नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी का कोई विकल्प इस देश के पास नहीं है।
सर, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उनके साथ साथ गवर्नर आनंदीबेन पटेल जी ने कल एक पाठशाला रखी थी जिसमें उन्होंने सभी नवनियुक्त मंत्रियों को बुलाया था जिनका मंत्रिमंडल में सर चयन हुआ था। क्या लगता है सर, कैसी पाठशाला रही और क्या सीखने को मिला सर?
अद्भुत, अमेजिंग। आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा मेरा सौभाग्य है, मेरे कोई पूर्व पुण्य कर्मों का ये प्रतिफल है कि आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी, गौरक्ष पीठाधीश्वर, इतने बड़े महान संत के दर्शन मात्र से ही सारी विकृतियाँ, सारे बुरे विचार, उनका विनाश हो जाता है। और ऐसे में जब वो स्वयं से कुछ सिखाने की बात कहें और हम उनसे सीखने की बात कहें, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा विषय है।
सर, बहुत बहुत शुक्रिया R9 TV से बात करने के लिए। हमारे साथ राज्य मंत्री अनिल शर्मा जी थे, जिनका कहना यह है कि जो भी केंद्र का नेतृत्व होगा उसको मैं ज़रूर पूरा करूंगा। इस देश को बढ़ाने में जो भी मेरा योगदान हो सकता है मैं ज़रूर दूंगा, जिससे हमारा उत्तर प्रदेश एक उत्तम प्रदेश के रूप में साबित हो। संदीप खेर, कैमरा पर्सन प्रियांश के साथ R9 TV, lucknow.